कि हमारे पास पहले क्वेश्चन क्या दिया होगा, किसी टाइप का क्वेश्चन हो, हमें फाइंड क्या करना होगा, पहले तो number of all possible matrices, ठीक है, number of all possible matrices, ठीक है। अब हमें सपोज मान लो मैं ये डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन बना रही हूँ। मान लो हमारे पास एक matrix है, उसका ऑर्डर है हमारे पास थ्री बाई थ्री। एक matrix है उसका ऑर्डर है हमारे पास टू बाई टू। एक matrix है उसका ऑर्डर है हमारे पास थ्री बाई वन। एक matrix है उसका ऑर्डर है हमारे पास आ, कुछ भी ले लो, चल थ्री बाई टू ले लो, ओके। और हमारे पास जो ईच एंट्री होगी एलिमेंट की, वो एंट्रीज ज़ीरो और वन ले लो, चाहे चाहे ले लो ज़ीरो और थ्री ले लो, चाहे ले लो ज़ीरो और वन और थ्री ले लो, चाहे ले लो ज़ीरो और टू, कुछ भी हो कोई प्रॉब्लम नहीं है इससे, ओके। हमें बेसिकली क्या करना है, जो हमारी Trick है वो ये है कि पहले हमें ध्यान रखना है कि हमारे पास कितने नंबर ऑफ चॉइसेस दी गई हैं, ठीक है। जे जैसे दो चॉइसेस यहाँ हैं, दो चॉइसेस यहाँ हैं, एक दो तीन चॉइसेस यहाँ हैं, दो चॉइसेस यहाँ हैं, मतलब नंबर ऑफ चॉइसेस या each entry, okay, number of choices मैं बोलूँगी इसको चॉइसेस, और उसकी पावर हमने क्या कर देनी है, इसका जो ऑर्डर है ना वो, मतलब हम कहेंगे कि number of total number of elements, total number of element, वो कैसे निकालते हैं हम ऑर्डर से कि इस matrix में कितने एलिमेंट आएंगे और कैसे, और इससे क्या होगा, देखो अब हमारे पास इन सब के आंसर भी आएंगे। कैसे, जैसे हमारा फर्स्ट ले लो, ठीक है, ये हमारा फर्स्ट है और ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ वन। फर्स्ट में कितने पॉसिबल नंबर ऑफ matrices आएंगी, पहले नंबर ऑफ चॉइसेस टू और उसकी पावर का दो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, टोटल नंबर हमारे elements three multiply three which is equal to two raise to power तीन तीन नाइन विच इज इक्वल टू पाँच सौ बारह। सेकंड में क्या हो रहा है, total number of choices two, okay two, और उसकी पावर क्या करेंगे, two multiply two which is equal to two raise to power four which is equal to two into two into two into two, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, ओके। इसी तरह से हमारी थर्ड थर्ड क्या है हमारा? थ्री बाय वन और नंबर ऑफ़ चॉइसेस कितनी है? ज़ीरो वन एंड थ्री ठीक है? तो फिर पहले नंबर ऑफ़ चॉइसेस कितनी है? थ्री थ्री उसकी पावर कितनी करेंगे? Three multiply one which is equal to three three which is equal to three multiply three multiply three कितना होता है? तीन तीन नौ नौ दिया सताई ट्वेंटी सेवन ओके उसी तरह से फिर फोर्थ वन फोर्थ पर क्या होगा? इसमें क्या है? हमारे पास नंबर ऑफ़ चॉइसेस कितनी है? टू पहले लिख लो टू फिर उसके बाद विच इसका ऑर्डर थ्री बाई टू और मुझे बता देना मल्टीप्लाई करके कि इसका कितना आता है टू रेस्ट पास सिक्स कितना होता है, ये आप मुझे कमेंट कर कर बता देना। होप सो गाइस आपको ये समझ आ गया होगा और ये Trick भी समझ आ गई होगी और ये बिल्कुल आप कहीं भी लगा सकते हो, किसी भी matrix पर लगा सकते हो, बस ध्यान क्या रखना है, हमारे पास क्या पूछा गया है कि कितने ईच एंट्री में एलिमेंट कौन सा कौन सा हमारे पास रखा गया है और इसका ऑर्डर क्या है matrix का, बस काम खत्म। टाटा बाय टेक केयर कोई भी डाउट हो कभी भी पूछ सकते हो।